को ने तोयोटा कि इनोर कृष्टा को भी फैनली इंडिया के अंदर नया आफ़तार मिलने वाला है मतलब कि फैनली अभी इनोर क्रीश्टा का सिसलिप्ट आने वाले जो लोग बोल हो चुक है डिजाइन से या फिर जो लोग बोल रहे थे कि गाड़ी को अपडेट नहीं किया जा रहा टाइम टू टाइम या फिर बात करें तो उसके अलावा और भी उसकी कई सारी चीज़े जिसकी वज़े से गाड़ी की सेल्स तो अभी भी तकड़ी हो रही है लेकिन जितने लोगों भी ये सारी चीज़े पता है उसमें से कई बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनको पता है कि इनौग का हाइक्रोस नाम से नाया पता है कि गाड़ी के बारे में ज्यादा डीटेल आई हो तो बताओ अभी वीडियो बना दो और एक वीडियो बना दो तो इस वीडियो के अंदर आपको उसके बारे में डीटेल में सब कुछ मिलने वाला है मतलब की सब कुछ इंफरमेशन आपको डीटेल में देखने को मि मिल सकती है तो इंटियर के बारे में बात करें तो जो भी नई डिजाइन आ रही है अब भी हाई हाई क्रॉस के अंदर वही सम सब सेम चीजे होने वाले इंटरम्स ऑफ मट्रियल जो हमने अल्रडी हाई राइडर वगेरा के साथ में देखिए मदलब की सौפ अठीक लाकुल लाप्ट सट्ट हो जाएगा आज मेंने सटेरिंगें की डिजोंगी सीटम वाले सीट की दिजाइन में और बन वाला थे प्लस तो तो यह सारी चीज़े हैं इंटियर के बारे मोटा मोटी तौर पर अब बात करते एकस्टियर की तो एकस्टियर में सबसे पहले मैं आपको बता दू कि गाड़ी ओल विल ड्राइव के साथ में आने वाली है मतलब की दो आपको मिलेंगे अगर आपको फ्रंट विल ड्राइव तो भी मिलेगी और ओल विल ड्राइव लेनी है तो भी आपको देखने को मिलेगी गाड़ी अब जो टिपिकल रियल विल ड्राइव में आजी थी वो आपको नहीं देखने को मिलेगी क्योंकि गाड़ी मोनो कॉक्ट चैसी के उपर बेस डॉने वाली है एकस्टियर में और और तो फ्रंट आपको पूरा देखने को मिलने वाला है फ्रंड हैड्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी अन्यव यह दैजर जो जाने वाले जाने और कि बाते निसब्स पर्द लेंट रहे हैं धूर को मिलने वालेеци You क्योंकि Dimensions में तो आपको ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलने वाल है उसके अलाब बात करें तो Connected Car Technology वगेरा आपको गाड़ी के साथ में देखने को मिलने वाल है प्लस Strong Hybrid System भी इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाल है जिसके बारे में हम भी आपको आगे चल के बताने वाल है कि इंजन ओप्शन के साथ में आपको वो सब क्या कुछ मिलने वाल है तो यह सारी चीज़े एक्स्टियर के बारे में थी एक्स्टियर में और ज्यादा बात क्या स्टांस जो है वो MPV से अब बढ़कर SUV जैसा दिखने लगा है जो कि इनोवा क्रिस्टा हमेशा से MPV जैसी दिखती है हाला कि बहुत अच्छी डिजाइन के साथ में अभी अच्छी है डिजाइन लेकिन कब इसको टोयटा लांच करती है वो भी अभी देखने वाली बा तो यह दो चीजे हैं आप को हमें कमेंट करके बताना कि क्या आपको ऐसा है कि अगर डिजल बंद हो गया तो आपको इनोवा पसंद नहीं आएगी उसके बाद में या फिर आप कंसिडर नहीं करोगे क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं क्योंकि यह गाड़ी डिजल के साथ में ही बिखती है तो इस वज़े से बड़ा कंसर रहने वाला है तो देखने वाली बात होगी कि टोयोटा डिजल इंजन को डिसकंटिन्यू करता है या फिर स्टॉंग हाइब्रीड के साथ में डिजल को लेके आता है तो यह सारी चीजे देखने वाली है जब भी गाड़ी लॉंच होगी तब यह सारी चीजे रिवील हो जाएगी लॉंच डेट और प्राइजिंग हम आपको अभी शॉरीटी के साथ में तो नहीं बता सकते हुन्रेट परसेंट लेकिन उसके अलावा हम आपको यह बताना चाहेगा कि चाहेंगे कि लॉंच डेट जो होने वाली है गाड़ी की जानुवारी 2023 में गाड़ी को अन्विल किया जा सकता है मोटा मोटी दोर पे आपको सिर्फ डिजाइन दिखा दी जाएगी लेकिन जो प्रॉपर जो लॉंचिंग होगी वह फेबरियु आई 2023 तक हो सकती इंडिया के अंदर तो यह सारी चीजे प्राइजिंग क झाल